Welcome to CEC online lecture series. आज हम लोग बीए प्रोग्राम फर्स्ट ईयर का जो आपका सब्जेक्ट है भारतीय शासन और राजनीति, इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स, उसका जो फर्स्ट चैप्टर है उसका सेकंड पार्ट। देखिए, लास्ट के वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने approaches of different approaches of Indian politics पढ़ा था। भारतीय शासन के विभिन्न उपागमों का हम लोगों ने अध्ययन किया था। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग भारतीय राज्य के स्वरूप को कवर करेंगे और भारतीय राज्य के स्वरूप को कवर करते वक्त हमें जिन चीजों पर गौर करना है उसमें हम सबसे पहले राज्य के स्वरूप से क्या अभिप्राय है इसको समझेंगे। उसके उपरांत भारतीय राज्य के स्वरूप के विषय में उदारवादी दृष्टिकोण क्या कहता है, इसके उपरांत भारतीय राज्य के स्वरूप के विषय में मार्क्सवादी दृष्टिकोण और इसके उपरांत गांधीवादी दृष्टिकोण। देखिए, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एक बहुत लंबे संघर्ष के बाद सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत ने स्वतंत्रता प्राप्त की थी और एशिया, अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका के बहुत से देश जिन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद या जिन्हें द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात आजादी प्राप्त हुई, उन्हें हम लोग विकासशील राष्ट्र के नाम से जानते हैं, ये विकासशील देशों के नाम से संबोधित करते हैं। ये देश आर्थिक रूप से निर्धन है और इनका एक औपनिवेशिक अतीत रहा है। कुछ देशों में लोकतांत्रिक संस्थाएं भी विद्यमान है, जबकि कुछ अन्य देशों में सैनिक शासन की परंपरा भी देखने को मिलती है। इन देशों की सामाजिक व्यवस्था में बहुत सी हमें विविधताएं और विषमताएं, डिफरेंसेस और बहुत सारी इनइक्वालिटीज भी दिखाई देखने को मिलती है। और जहां तक भारतीय राज्य के स्वरूप का प्रश्न है, इसे समझने से पहले यह जानना बहुत आवश्यक है कि भारतीय राज्य के स्वरूप से क्या अभिप्राय है, भारतीय राज्य के स्वरूप का मतलब क्या है। देखिए, भारतीय राज्य के स्वरूप को परिभाषित करने की सबसे बड़ी कठिनाई है कि यह संविधान द्वारा स्थापित राजनीतिक संस्थाएं यदि सही अर्थों में अपने कार्यों का निष्पादन करती हैं या वे यदि अपने कार्यों का निष्पादन नहीं करती जिसके लिए उनकी स्थापना हुई है। इसके अतिरिक्त नीतियां तो महान और समतावादी हो सकती हैं, पर व्यक्ति शासन सूत्र का संचालन करते हैं। वे या तो अपने सामाजिक दृष्टिकोण की वजह से या अपनी इनकैपेबिलिटी की वजह से, अक्षमता की वजह से विकास और उन्नति का प्रभावी उपकरण नहीं बन पाते। और किसी भी राज्य का वास्तविक स्वरूप को जानने के लिए, यानी वो सभी कारक जो किसी भी राज्य के स्वरूप को प्रभावित करते हैं, उनको जानना बहुत आवश्यक होता है। देखिए, सबसे पहले यदि हम किसी भी राज्य का स्वरूप जानना चाहते हैं, if we want to know about the nature of state, then we should first focus on the institutional structure of that country. उस राज्य का जो संस्थागत ढांचा है वो किस प्रकार का है।
क्या उस देश के संविधान ने उदार लोकतांत्रिक संस्थाओं की स्थापना की है या फिर साम्यवादी या सत्तावादी ढांचे की स्थापना की है? देश में संसदीय शासन प्रणाली प्रचलित है या फिर अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली, यानी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है या प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। यदि संसदीय प्रणाली वहां पर विद्यमान है तो संसद और विधान, संसद, कार्यपालिका और फिर विधानसभा, इन सब का कितना प्रभाव है वहां पर, यह भी देखना बहुत आवश्यक होता है। दूसरा, राज्य का वर्गीय चरित्र कैसा है, अर्थात राज्य सत्ता को जो चलाने वाले लोग हैं वो किस प्रकार के हैं। क्या वे व्यक्ति समाज के व्यापक हित में निर्णय लेते हैं? संसद सदस्यों, मंत्रियों और प्रशासनिक वर्ग की जो सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि क्या है? क्या ये सभी लोग या सभी संस्थाओं के लोग सच्चे अर्थों में देश की जनता और उसके हितों का प्रतिनिधित्व करते हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि शासक या प्रशासक सभी मिलकर आर्थिक संसाधनों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर चुके हैं या नियंत्रण स्थापित कर लिया है। वे राजनीतिक सत्ता का इस्तेमाल अपने निजी हितों को प्रोत्साहन देने के लिए तो नहीं कर रहे हैं, या वास्तव में अपनी राजनीतिक सत्ता का प्रयोग वो जनहित में करते हैं। इन सब चीजों को भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तीसरा, उस देश की जातीय और धार्मिक समूह की उस देश के राजनैतिक निर्णयों में क्या भूमिका है। कहना यह चाहता हूं कि किसी भी देश का जो कास्ट स्ट्रक्चर है और जो रिलीजियस ग्रुप है वो पॉलिटिकल डिसीजंस को किस सीमा तक प्रभावित करता है। हमारे संविधान निर्माताओं ने इस सोच को कभी भी इनकार नहीं किया और उनका मानना था कि हर लोकतांत्रिक प्रणाली में हर जाति और मजहब के लोगों की सुरक्षा होनी चाहिए, पर जाति और मजहब के नाम पर यदि इस हद तक संकीर्णता बढ़ जाए कि देश की एकता को ही खतरा पैदा होने लगे, देश की राष्ट्रीय एकता, सुरक्षा और अखंडता को खतरा पैदा होने लगे, तो उसका राज्य के स्वरूप पर बहुत ही नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। चौथा, अर्थव्यवस्था के विकास के लिए राज्य ने, उस पर्टिकुलर स्टेट ने कौन से प्रणाली चुनी है। आमतौर पर हमें तीन प्रकार की प्रणालियां देखने को मिलती हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। या तो लिबरल इकोनॉमी होगी, या फिर सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट इकोनॉमी होगी, या मिक्स्ड इकोनॉमी सिस्टम, यानी उदार व्यवस्था, उदार अर्थव्यवस्था, या फिर समाजवादी या साम्यवादी अर्थव्यवस्था, या फिर मिश्रित अर्थव्यवस्था, जिसमें उत्पादन के मुख्य भूमिका, उत्पादन में मुख्य भूमिका सरकार और निजी दोनों निभाते हैं और जो काफी सीमा तक एक दूसरे के पूरक भी होते हैं। पांचवी खास बात जिस पे गौर करने की जरूरत है जब हम किसी भी राज्य के स्वरूप को जानने की कोशिश करते हैं कि देश में जितने भी क्षेत्र या प्रदेश हैं उन्हें प्रतिनिधित्व क्षेत्रीय दलों के माध्यम से मिलता है या राष्ट्रीय दलों के माध्यम से। दूसरे शब्दों में, राष्ट्रीय दल क्षेत्रीय आकांक्षाओं की सशक्त अभिव्यक्ति का कोई तंत्र अपने भीतर विकसित कर पाए हैं या नहीं, और क्षेत्रीय दलों का उभार कहीं यह अर्थ तो नहीं कि केंद्र में स्थिर और शक्तिशाली सरकारों का निर्माण ना हो सके। इसी प्रकार एक और फैक्टर है जिसको बहुत ध्यान दिए जाने की जरूरत है कि राजनीतिक संस्थाओं को, उस देश की जो राजनीतिक संस्थाएं हैं, जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको किस प्रकार से वैधता, लेजिटिमेसी प्राप्त होती है। अपनी सत्ता को वैध या उचित सिद्ध करने के लिए जो शासक वर्ग है, सरकार समय-समय पर चुनाव कराती है, हर देश में चुनाव होता है, और जन समर्थन को हासिल करने के लिए शासक वर्ग कभी-कभी भ्रामक प्रचार और झूठ का सहारा भी लेता है। इसके उपरांत यह भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या राज्य बिना किसी अनुचित दबाव के अपनी अंतर्राष्ट्रीय निर्धारित अंतर्राष्ट्रीय नीतियों को, अपनी विदेश नीति को निर्धारित करने की स्थिति में है या नहीं। वास्तव में कोई राज्य कितना अधिक शक्तिशाली होता है या उसकी विदेशी नीति के निर्धारण में बहुत योगदान देता है। और देखिए, जहां तक भारतीय राज्य के स्वरूप पर अब हम लोग चर्चा करना चाहेंगे, इन सभी फैक्टर्स को आप ध्यान रखिएगा कि जब कभी भी किसी भी राज्य के स्वरूप को आप समझना चाहते हैं या अध्ययन करना चाहते हैं तो जिन बातों का जिक्र अभी मैंने किया उन बातों को आपको ध्यान में रखना होगा कि वहां की अर्थव्यवस्था का स्वरूप कैसा है, वहां जातीय और धार्मिक समीकरण कैसे हैं, वहां की सरकार कितना ज्यादा निर्णय निर्माण में स्वतंत्रता महसूस करती है, लोगों का राजनीतिक संस्कृति कैसा है। इन सभी बातों को ध्यान में रखने के उपरांत ही हम किसी राज्य के स्वरूप को स्पष्ट तरीके से समझ सकते हैं। अब हम लोग चर्चा करना चाहेंगे भारतीय राज्य के स्वरूप के विषय में उदारवादी दृष्टिकोण, liberal view of nature of Indian state. देखिए, सबसे पहले उदारवाद क्या है इसको जानना जरूरी है। देखिए, उदारवाद एक ऐसा राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक वातावरण है जो व्यक्ति की स्वतंत्रता और उसकी मान मर्यादा को बहुत महत्व देता है। देखिए, राजनीतिक सिद्धांत में भी जब हम उदारवाद की बात करते हैं तो राजनीतिक सिद्धांत में भी सभी उदारवादियों का मानना है कि वो राज्य सबसे बेहतर होता है जो कम से कम शासन करता है और व्यक्ति को अधिक से अधिक स्वतंत्रता देता है। यानी सभी उदारवादी पॉलिटिकल थ्योरी के अंदर मिनिमल स्टेट, न्यूनतम राज्य की कल्पना करते हैं और व्यक्ति की अधिकतम स्वतंत्रता की बात करते हैं। ठीक इसी के अनुसार ही यदि भारतीय राजनीति में उदारवाद देखा जाए तो देखिए, उदारवादियों का कहना है कि परिवार, जाति, धार्मिक समुदाय तथा आर्थिक और सांस्कृतिक संगठन जैसी बहुत सी संस्थाएं कार्य करती है किसी भी देश में, जिनके मिलने से समाज बनता है और समाज में रहने वाले लोगों की इच्छाओं और आवश्यकताओं के बीच में टकराव कभी-कभी संघर्ष का स्वरूप भी ग्रहण कर सकता है। इसलिए राज्य का, स्टेट का, राजनीति का ये लक्ष्य होता है कि इन झगड़ों को शांत किया जाए और राजनीतिक सत्ता को चलाने वाले लोग समाज के व्यापक हित में महत्वपूर्ण निर्णय लेते हैं। और भारतीय राज्य के यदि उदारवादी चरित्र को समझना हो तो उसे कुछ खास बातों से हम लोग समझ सकते हैं, जैसे कि भारतीय राज्य का जो स्वरूप है वो संसदीय लोकतंत्र है। ध्यान रखिएगा, भारतीय राज्य के उदारवादी स्वरूप की पहली विशेषता है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, संसदीय लोकतंत्र। देखिए, भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और भारत में इंग्लैंड की तरह ही संसदीय प्रणाली को स्थापित करने का प्रयास किया गया है। मेरा कहने का मतलब है कि कार्यपालिका, मंत्रिपरिषद, कार्यपालिका यानी कि मंत्रिपरिषद संसद के प्रति उत्तरदायी होती है और उसी समय तक सत्तारूढ़ यानी सत्ता पर बनी रह सकती है जब तक कि उसे बहुमत का समर्थन मिलता रहे। और केंद्र की तरह राज्यों में भी शासन का ढांचा संसदीय ही है। इंग्लैंड में संसदीय लोकतंत्र के लिए कई बातें जिम्मेवार है, जैसे कि एक सुशिक्षित और जागरूक मतदाता का होना, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की व्यवस्था का होना, विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का होना तथा दो बड़े राजनीतिक दल जो देश की राजनीति को यानी देश ब्रिटेन की जो राजनीतिक व्यवस्था है वहां पर एक स्थायी सरकार और सशक्त विपक्ष प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और देखिए, भारत में संसदीय शासन के समक्ष हमें बहुत सी चुनौतियां दिखाई देती हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि सबसे पहले देश में केंद्र में स्पष्ट बहुमत का संकट सबसे पहली बार 1989 में उत्पन्न हुआ और इसके उपरांत कई संसदीय चुनावों में जैसे उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, वर्ष 2004 और 2009 में भी हमें ऐसी स्थिति को देखने को मिली जब किसी एक दल को पूर्ण बहुमत या स्पष्ट जनादेश तक नहीं मिला। परंतु छियानवे और अट्ठानवे में गठित सरकारों को छोड़कर शेष सभी सरकारें अपना कार्यकाल भी पूरा करने में कामयाब रही। देखिए, गठबंधन सरकारों का युग अभी समाप्त नहीं हुआ है। टिकाऊ सरकारों के लिए राष्ट्रवादी दृष्टिकोण चाहिए और प्रादेशिक दल क्षेत्रीय मुद्दों को उठाते हैं, पर कुछ मुद्दे ऐसे भी हैं जो सर्वसम्मति का आधार बन सकते हैं, जैसे कि आर्थिक सुधार को लेकर कई कार्यक्रम, आतंकवादी गतिविधियों का दमन किया जाए और पर्यावरण का सुरक्षा या पर्यावरण का बचाव। कहने का मतलब, भारतीय राज्य के उदारवादी स्वरूप का सबसे पहला लक्षण है इसका संसदीय स्वरूप होना।
संसदीय स्वरूप के माध्यम से सभी महत्वपूर्ण निर्णय संसद के माध्यम से लिए जाते हैं और जो सरकार है और उसके मंत्री जो है मंत्रिमंडल में, यदि वो देश के संबंधित कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेते हैं तो उस महत्वपूर्ण निर्णय से उन्हें देश की संसद को अवगत कराना होता है और उस पर सहमति लेनी होती है। और उन, वो कभी भी कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेते हैं या कोई भी समझौता किसी देश के साथ करते हैं तो उन्हें संसद का सहमति और संसद का विश्वास लेना होता है। दूसरी विशेषता जो हमें भारतीय राज्य के उदारवादी स्वरूप में दिखाई देती है वो है हमारे देश में स्वतंत्र न्यायपालिका और न्यायिक सक्रियता का होना। Independent judiciary, existence of independent judiciary and judicial activism. देखिए, भारत में समूचे देश के लिए हमें एक इंटीग्रेटेड जुडिशरी, एक समन्वित न्यायपालिका दिखाई देती है और अमेरिका की बात ही हमारे देश में केंद्र और राज्यों की अलग-अलग अदालतें नहीं हैं। सभी न्यायालय उच्चतम न्यायालय के अधीन कार्य करते हैं और सारे देश में हमें एक ही सिविल और क्रिमिनल लॉ दिखाई देता है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को यह शक्ति दी गई है कि वे संसद या किसी भी राज्य विधानमंडल के द्वारा बनाए गए कानूनों को अवैध घोषित कर सकते हैं यदि वो कानून संविधान की मूल भावना का उल्लंघन करते हो। तो ऐसे में संसद को, ऐसे में न्यायपालिका को यह अधिकार है कि संसद द्वारा बनाए गए या विधानसभा द्वारा बनाए गए ऐसे कानूनों को वो नल एंड वॉइड यानी गैर कानूनी भी घोषित कर सकती है। और देखिए, जहां तक कई बार देखा गया है कि न्यायपालिका की न्यायिक सक्रियता की वजह से या समीक्षा की वजह से कभी-कभी संसद और न्यायपालिका के बीच टकराव की स्थिति भी देखने को मिलती है और कभी-कभी न्यायपालिका से अपेक्षा की जाने लगती है कि वह उन प्रश्नों पर भी अपना फैसला दे जिनका उत्तर देना कार्यपालिका की जिम्मेवारी होती है। ऐसी स्थिति में न्यायपालिका, विशेषकर सुप्रीम कोर्ट का मजबूत होकर उभरना बहुत आवश्यक है। इसे न्यायपालिका की सक्रियता भी कहा जा सकता है। देखिए, न्यायपालिका की सक्रियता से मतलब है जब कभी भी देश की सरकार या संसद यदि महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेती और देश के हित में, राष्ट्र हित में कोई महत्वपूर्ण निर्णय लिया जाना बहुत आवश्यक होता है, तो ऐसे में संस-, ऐसे में न्यायपालिका न्यूज़पेपर के माध्यम से या फिर किसी भी सूचना के आधार पर अपनी तरफ से भी कोई संज्ञान ले सकती है और अपनी सक्रियता का परिचय देते हुए प्रस्तुत विषय पर केंद्र सरकार या राज्य सरकारों को निर्देश भी दे सकती है। अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने लगातार कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के केस को लेते हुए दिल्ली में ऑक्सीजन की सप्लाई को लेकर केंद्र सरकार को निर्देश जारी किया और विभिन्न राज्यों के हाई कोर्ट ने अपने अपने राज्यों की जो अव्यवस्था थी, जो कोविड से लड़ने में परेशानियां थी, उसको लेते हुए भी कई तरह के निर्देश राज्य सरकारों को जारी किए थे।
देखिए, इसके उपरांत हम लोग थोड़ा डिस्कस करना चाहेंगे पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के कॉन्टेक्स्ट में, जनहित याचिकाओं के संदर्भ में। देखिए, जनहित याचिका पर सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों का देशवासियों ने हमेशा से स्वागत किया है, पर इसका एक दूसरा पहलू यह भी है कि न्यायिक सक्रियता की वजह से कभी-कभी संसद और न्यायपालिका के बीच, जैसा कि मैंने अभी जिक्र किया था कि संसद और न्यायपालिका के बीच टकराव या संघर्ष की स्थिति भी देखने को मिलती है। देखिए, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन भारतीय संविधान में पहले से ही उपबंधित है और जनहित याचिकाओं के माध्यम से कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के संदर्भ में या फिर जनहित के संदर्भ में किसी भी विषय को सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के समक्ष रख सकता है कि इस विषय पर देश हित में या उस व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा के हित में निर्णय लिया जाना बहुत जरूरी है। तो उस पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन पर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट स्वतः संज्ञान भी ले सकता है। देखिए, सदन में प्रश्न पूछने को लेकर बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि भारतीय संसद में प्रश्न पूछने को लेकर के रिश्वत के मामले में लोकसभा के कई सदस्यों को अपनी सदस्यता से भी हाथ धोना पड़ा और इन सदस्यों ने उच्चतम न्यायालय का दरवाजा भी खटखटाया तो लोकसभा के स्पीकर को न्यायालय के समक्ष अपना पक्ष रखना पड़ा और इस पर लोकसभा के पूर्व अध्यक्ष सोमनाथ चटर्जी की यह प्रतिक्रिया दी थी कि संविधान के तहत संसद को यह अधिकार है कि वह गलती करने वाले सदस्यों को स्वयं रेगुलेट, अनुशासित करे और सांसदों के निष्कासन के बारे में यदि कोई निर्णय लेना है तो वह संसद स्वयं निर्णय ले, अदालतों के पास यह अधिकार नहीं है। लेकिन कई बार सर्वोच्च न्यायालय ने न्यायिक सक्रियता और जनहित याचिकाओं के माध्यम से बहुत सारे स्वागत योग्य कदम उठाए हैं जो देश के हित में और देश की जनता के हित में किया जाना बहुत आवश्यक है। देखिए, भारतीय संविधान के कई ऐसे प्रावधान भी हैं जिनकी वजह से न्यायाधीशों में स्वतंत्रता और निर्भीकता जैसे गुणों का विकास हुआ है। और दूसरी ओर यदि हम साम्यवादी देशों की बात करें तो वहां पर न्यायपालिका शासन के एक अंग के रूप में कार्य करती है और मनमानी शक्तियों का प्रयोग या फिर सीक्रेट जुडिशियल एक्टिविटीज या फिर राजनीतिक विरोधियों के प्रति निर्दयता का व्यवहार, ये सभी साम्यवादी न्याय व्यवस्था के सामान्य लक्षण हैं और ये सभी लक्षण हमें चीन की राजनीतिक व्यवस्था में स्पष्ट रूप से देखने को मिलते हैं। इसके उपरांत देखिए, भारतीय राज्य के स्वरूप में एक और विशेषता दिखाई देती है जो इसके उदारवादी स्वरूप को जस्टिफाई करती है, वो है सेंट्रलाइज्ड फेडरलिज्म, केंद्रित संघवाद। देखिए, भारत में जैसा कि हम जानते हैं संघीय शासन की स्थापना की गई है, पर कई ऐसी बातें हैं जिनके कारण केंद्रीय सरकार अत्यधिक शक्तिशाली भी बन गई है। मसलन यदि आप 1950 से सड़सठ, 1950 टू 1967 के दौर को देखें तो यह दौर केंद्र राज्य सहयोग का काल था। उसका कारण यह था कि केंद्र और राज्यों दोनों ही जगहों पर एक ही दल की सरकार हुआ करती थी, कांग्रेस की। और ठीक इसके विपरीत 1967 के चौथे आम चुनावों के पश्चात केंद्र राज्य संघर्षों का उदय का दौर शुरू हुआ और केंद्र राज्यों के बीच खिंचाव और मतभेद के हमें तीन आयाम मुख्य रूप से दिखाई देते हैं। एक प्रशासनिक एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्लिक्ट, दूसरा लेजिस्लेटिव यानी विधायी, और तीसरा वित्तीय या फिर प्रशासनिक विवादों का संबंध भी मुख्य रूप से देखने को मिलता है। और प्रशासनिक विवादों में हमें राज्यपाल की भूमिका और राज्यों में राष्ट्रपति शासन की व्यवस्था देखने को मिलती है। जैसा कि हमें पता है, आपको भी याद होगा, देखिए अक्टूबर 1997 में यूपी में राष्ट्रपति शासन को लेकर स्वयं राष्ट्रपति ने केंद्रीय कैबिनेट को यह संदेश भिजवाया कि इस फैसले पर आप पुनर्विचार कीजिए और इस फैसले पर शायद पुनर्विचार की आवश्यकता है। इसी प्रकार अक्टूबर 2005 को सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया कि बिहार, बिहार विधानसभा को भंग करने की जो राष्ट्रपति की घोषणा थी वह पूरी तरह से असंवैधानिक थी।